नमस्कार दोस्तों, आज ही हमारे वीडियो का टॉपिक है किस नदी के किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है। दोस्तों, हम कोशिश करते हैं हमारा कंटेंट छोटे से छोटा हो या फिर हमारा जो वीडियो है वो छोटे से छोटा हो और उसमें कंटेंट ज़्यादा से ज़्यादा आ जाए। इसलिए जो हमारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन होते हैं उनको भी हम वन लाइनर फॉर्म में ले आते हैं ताकि हमारा समय बचे और आपको हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पढ़ा सकें। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर दें। तो इस सीरीज का सबसे पहला क्वेश्चन हमारा, गंगा नदी के किनारे कौन कौन से शहर बसे हुए हैं? तो दोस्तों इनमें है हरिद्वार, ऋषिकेश, बद्रीनाथ, कानपुर, पटना, वाराणसी, कन्नौज, बेगूसराय, बक्सर, भागलपुर, साहिबगंज। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा, यमुना नदी के किनारे बसे हुए शहर कौन कौन से हैं? दोस्तों यमुना नदी के किनारे बसा हुआ दिल्ली, आगरा, मथुरा, औरैया, इटावा। दोस्तों आगरा से एक क्वेश्चन और बनता है कई बार कि हमारा जो ताजमहल है वो किस नदी के किनारे है? दोस्तों वो भी होगा यमुना नदी के किनारे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, गंगा और यमुना के संगम पर कौन सा शहर बसा हुआ है? तो दोस्तों वो है प्रयागराज या फिर इलाहाबाद। दोस्तों इसका पुराना नाम था इलाहाबाद, अभी कुछ दिनों पहले उत्तर प्रदेश सरकार ने इसको बदलकर इसका नाम प्रयागराज कर दिया है। तो अगर दोनों ऑप्शन में से कोई भी आता है आप तो कोई भी मार्क कर सकते हैं दोनों में से। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सरयू नदी के किनारे बसे प्रमुख शहर। दोस्तों इनमें है बहराइच, सीतापुर, गोंडा, फैजाबाद जिसका नया नाम दोस्तों अयोध्या है, और दोहरीघाट और बलिया। अगला क्वेश्चन दोस्तों, गोमती नदी के किनारे कौन कौन सा शहर बसा हुआ है? दोस्तों इनमें है लखनऊ, सुल्तानपुर और जौनपुर। दोस्तों उत्तर प्रदेश की राजधानी किस नदी के किनारे बसी है? तो उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ है। दोस्तों इसका आंसर भी क्या हो जाएगा? गोमती। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा, ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे कौन कौन से शहर बसे हुए हैं? तो दोस्तों इनमें है डिब्रूगढ़, तेजपुर, गुवाहाटी। दोस्तों इसमें गुवाहाटी एक दो बार पूछा गया है, बाकी ये दोनों अभी तक नहीं पूछे गए हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कृष्णा नदी के किनारे बसे हुए शहर कौन कौन से हैं? दोस्तों इनमें सांगली, महाराष्ट्र, विजयवाड़ा, आंध्र प्रदेश। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सिप्रा नदी के किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है? तो दोस्तों ये है उज्जैन। दोस्तों ये क्वेश्चन कई बार ऐसे भी पूछा जाता है कि उज्जैन शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है, तो उसको भी आपको याद रखना है कि वो जो है सिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कावेरी नदी के किनारे बसे हुए प्रमुख शहर। दोस्तों इसमें श्रीरंगपट्टनम जो कि कर्नाटक में है और है तिरुचिरापल्ली जो कि है तमिलनाडु में। अगला क्वेश्चन दोस्तों, गोदावरी नदी किनारे कौन सा शहर स्थित है? नासिक और राजमुंद्री। दोस्तों ये राजामुंद्री होगा, इसका नाम राजमुंद्री है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हुगली नदी के किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है? तो दोस्तों हुगली किनारे कोलकाता बसा हुआ है। दोस्तों ये क्वेश्चन कई बार घूम के भी आ जाता है कि कोलकाता किस नदी के किनारे बसा हुआ है, तो आपको ये भी याद रखना है कि वो हुगली किनारे बसा हुआ है। अगला क्वेश्चन है, मूसी नदी के किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है? दोस्तों ये क्वेश्चन हमेशा ऐसे आता है कि हैदराबाद किस नदी के किनारे बसा हुआ है, तो आपको याद रखना है मूसी।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, साबरमती नदी के किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है? तो दोस्तों ये है अहमदाबाद। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ताप्ती नदी के किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है? दोस्तों हमारी ताप्ती नदी जो है वो सूरत शहर के बीच से होकर निकलती है, इसलिए हम ये मान लेते हैं कि हमारा जो सूरत शहर है वो ताप्ती नदी के किनारे बसा हुआ है। दोस्तों हमारा जो सूरत शहर है वो कपड़ा और डायमंड के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, इसलिए इसको कई बार सिल्क सिटी या फिर डायमंड सिटी के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, झेलम नदी के किनारे बसा हुआ नगर या फिर शहर, दोस्तों ये है श्रीनगर। गोवा की राजधानी पणजी किस नदी के किनारे स्थित है? तो दोस्तों ये है मांडवी नदी किनारे। दोस्तों ये कई बार पूछा जा चुका है तो उसको आप जो है खास रिपीट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, तमिलनाडु राज्य का मदुरई नगर किस नदी के किनारे स्थित है? दोस्तों ये है वैगई नदी के। दोस्तों ये क्वेश्चन दो बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, जमशेदपुर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो दोस्तों ये है स्वर्ग रेखा नदी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, मध्य प्रदेश का ग्वालियर शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो दोस्तों ये है चंबल नदी के किनारे। उड़ीसा राज्य का कटक नगर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो दोस्तों ये है महानदी के किनारे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, नेल्लोर शहर जो कि है आंध्र प्रदेश का किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो दोस्तों ये है पन्नार नदी के किनारे। जबलपुर शहर किस नदी के किनारे स्थित है? तो दोस्तों ये है नर्मदा नदी के किनारे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, उड़ीसा राज्य का राउरकेला शहर किस नदी के किनारे स्थित है? दोस्तों ये क्या है? ब्राह्मणी नदी किनारे। तो अगर क्वेश्चन आता है कि उड़ीसा किस नदी के किनारे स्थित है तो उसका आंसर क्या होता है दोस्तों? महानदी के किनारे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, पश्चिम बंगाल किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन है दोस्तों हुगली। अगला क्वेश्चन दोस्तों, दिल्ली किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका आंसर है दोस्तों यमुना नदी के किनारे। उत्तर प्रदेश किस नदी के किनारे स्थित है? तो उसका है यमुना। अगर दोस्तों उत्तर प्रदेश की राजधानी पूछा जाएगा तो वहां पर क्या जाएगा दोस्तों? गोमती हो जाएगा। लेकिन अगर उत्तर प्रदेश पूछा जाता है तो वहां क्या हो जाएगा दोस्तों? यमुना हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, गुजरात किस नदी के किनारे स्थित है? तो दोस्तों है साबरमती के किनारे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, राजस्थान का कोटा नगर किस नदी के किनारे स्थित है? तो दोस्तों है चंबल के। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सतलज नदी के किनारे कौन सा शहर स्थित है? तो दोस्तों क्या है? लुधियाना। दोस्तों ये तो हो गए वो क्वेश्चन जो कि एग्जाम से रिलेटेड थे या फिर एग्जाम में कई बार पूछे गए थे। अब हम बाकी बचे हुए वो शहर देख लेते हैं जो किसी न किसी नदी के किनारे स्थित है। इनमें सबसे पहला दोस्तों आगरा, जो कि है उत्तर प्रदेश का एक शहर है और ये यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। इसके बाद दोस्तों है अहमदाबाद, जो कि गुजरात का एक शहर है और साबरमती नदी के किनारे बसा हुआ है। इसके बाद दोस्तों इलाहाबाद है, जो कि उत्तर प्रदेश का एक शहर है और गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है। दोस्तों इलाहाबाद का नया नाम प्रयागराज हो गया है। उसके बाद दोस्तों अयोध्या है, इसका पुराना नाम फैजाबाद था और ये है उत्तर प्रदेश में और ये सरयू नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों बद्रीनाथ है, जो कि है उत्तराखंड में और ये गंगा नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों कोलकाता है, जो कि है पश्चिम बंगाल में और ये है हुगली नदी किनारे बसा हुआ। अगला दोस्तों कटक, जो कि है उड़ीसा का एक शहर है और महानदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों है नई दिल्ली, जो कि यमुना नदी किनारे बसा हुआ है और ये हमारे देश की राजधानी भी है। अगला दोस्तों है डिब्रूगढ़, जो कि असम में है और ये ब्रह्मपुत्र नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों है फिरोजपुर, जो कि है पंजाब में और ये सतलज नदी किनारे बसा हुआ है।
उसके बाद दोस्तों है गुवाहाटी, जो कि है असम में और ये ब्रह्मपुत्र नदी किनारे बसा हुआ है। उसके दोस्तों आता है हरिद्वार, जो कि उत्तराखंड में है और एक गंगा नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों हैदराबाद, जो कि है आंध्र प्रदेश में और ये मूसी नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों है जबलपुर, जो कि है एमपी या फिर मध्य प्रदेश में और ये नर्मदा नदी किनारे बसा हुआ है। उसके दोस्तों कानपुर है, जो कि यूपी का एक शहर है और ये गंगा नदी किनारे बसा हुआ है। उसका दोस्तों कोटा है, जो कि राजस्थान में है और ये चंबल नदी किनारे बसा हुआ है। इसके बाद दोस्तों आता है पटना, जो कि बिहार की राजधानी भी है, बिहार का एक शहर भी है और ये गंगा नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों है राजमुंद्री, जो कि आंध्र प्रदेश में है और गोदावरी नदी किनारे बसा हुआ है। दोस्तों राजमुंद्री एक बार पूछा जा चुका है। उसके बाद दोस्तों श्रीनगर है, जो, जो कि जम्मू और कश्मीर में है और ये झेलम नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों है सूरत, जो कि गुजरात में है और ये ताप्ती नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों है तिरुचिरापल्ली, जो कि है तमिलनाडु में और ये कावेरी नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों है वाराणसी, जो कि यूपी में है और ये गंगा नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों है विजयवाड़ा, जो कि है आंध्रा में या फिर आंध्र प्रदेश में और ये कृष्णा नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों है वडोदरा, जो कि है गुजरात में और ये है विश्वामित्री नदी किनारे बसा हुआ। उसका दोस्तों मथुरा है, जो कि है यूपी का एक शहर और ये यमुना नदी किनारे बसा हुआ है। उसके दोस्तों है औरैया, जो कि है उत्तर प्रदेश में और यमुना नदी किनारे बसा हुआ है। उसका दोस्तों इटावा है। इटावा दोस्तों कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में और यमुना नदी किनारे बसा हुआ है। दोस्तों फिर सैफई मामले को लेकर इटावा काफी चर्चा में भी रहा है। उसके बाद दोस्तों है बेंगलोर। बेंगलोर दोस्तों कहाँ पर है? कर्नाटक में और ये वृषभावती नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों फर्रुखाबाद, जो कि है यूपी में और ये गंगा नदी किनारे बसा हुआ है। उसका दोस्तों फतेहगढ़ है, जो कि यूपी में है और ये गंगा नदी किनारे बसा हुआ है। उसका दोस्तों कन्नौज है, ये भी यूपी में है और ये भी गंगा नदी किनारे बसा हुआ है। उसके दोस्तों मंगलौर है, जो कि कर्नाटक का शहर है और नेत्रवती और गुरुपुरा नदी किनारे बसा हुआ है। उसका दोस्तों है सिमोगा, जो कि कर्नाटक का शहर है और तुंगा नदी किनारे बसा हुआ है। उसका दोस्तों हासपेट है, जो कि कर्नाटक का है और तुंगभद्रा नदी किनारे बसा हुआ है। उसका दोस्तों कारवार है, जो कि कर्नाटक में है और काली नदी किनारे बसा हुआ है। उसका दोस्तों भद्रावती, जो कि कर्नाटक का शहर है और भद्रा नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों बागलकोट, जो कि है कर्नाटक में और घाट प्रभा नदी किनारे बसा हुआ है। उसके दोस्तों होनवार है, जो कि कर्नाटक में है और सारावती नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों है ग्वालियर, जो कि एमपी का शहर है और चंबल नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों है गोरखपुर, जो यूपी का शहर है और राप्ती नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों लखनऊ, जो कि गोमती नदी किनारे बसा हुआ है और यूपी की राजधानी भी है ये। उसके बाद दोस्तों कानपुर कंटोनमेंट या फिर कानपुर कैंट कहते हैं इसको, यूपी का शहर है ये और गंगा नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों शुक्लागंज है, जो कि गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है और ये भी यूपी का एक शहर है। उसके बाद दोस्तों चकेरी है, जो कि गंगा नदी किनारे बसा हुआ है और ये भी एक यूपी का शहर है। उसके बाद दोस्तों है मालेगांव, जो कि महाराष्ट्र का एक शहर है और गिरना नदी किनारे बसा हुआ है। उसका दोस्तों संभलपुर, जो कि है उड़ीसा का एक शहर और महानदी किनारे बसा हुआ है। दोस्तों अगर उड़ीसा किस नदी किनारे पूछा जाएगा तो ये आपको याद रखना है कि महानदी किनारे।
उसके बाद दोस्तों राउरकेला है, ये ब्राह्मणी नदी किनारे है और उड़ीसा का शहर है। उसके बाद दोस्तों है पुणे, जो कि महाराष्ट्र का है और ये मुला मुथा नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों दमन है, जो कि दमन दमन गंगा नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों मदुरई, जो कि तमिलनाडु का शहर है और वैगई नदी किनारे बसा हुआ है। दोस्तों ये क्वेश्चन दो बार पूछा जा चुका है। उसके बाद दोस्तों है तिरुचिरापल्ली, जो कि तमिलनाडु का शहर है और कावेरी नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों है चेन्नई, जो कि तमिलनाडु का शहर है और अदयार नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों है कोयम्बटूर, जो कि तमिलनाडु का शहर है और नैयोल नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों है इरोडा शहर, जो कि तमिलनाडु का शहर है, कावेरी नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों है तिरुनेलवेली, जो कि है तमिलनाडु का शहर और थामिराबरानी के किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों भरूच, जो कि है गुजरात का शहर और ये नर्मदा नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों करताज, जो कि है महाराष्ट्र का और बसा है ये उल्हास नदी के किनारे। उसके बाद दोस्तों चेन्नई शहर है, जो कि तमिलनाडु का एक शहर है और और ये बसा हुआ है अडयार नदी के किनारे। उसके बाद होता है महद, जो कि महाराष्ट्र का शहर है और ये सावित्री नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों है नांदेड़, जो कि महाराष्ट्र का शहर है और गोदावरी नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों नेल्लोरे है, जो कि आंध्र प्रदेश का शहर है और पेन्नार नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों सांगली है, जो महाराष्ट्र का शहर है और कृष्णा नदी किनारे बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों कराड है, जो कि कृष्णा नदी और कोयना नदी किनारे बसा हुआ है और ये भी जो है महाराष्ट्र का एक शहर है। दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो हमने पहले ही ले लिए थे, इनमें बस कुछ ही ऐसे छूट गए थे जो इंपॉर्टेंट है।